Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। Happiest Minds पे हमारा फ्रेश बाइंग कब हुआ वो भी देखेंगे एंड मैं क्या क्या टारगेट अपडेट किया ये भी देखेंगे, ठीक है। रिसेंट जो फ्रेश बाइंग था हमारा फोर्टीन मई पे था, टेंथ जून ट्वेल्थ जून मैं नेक्स्ट टारगेट अपडेट किया था। हमारा जो फ्रेश बाइंग था ये फ्रेश बाइंग 840 से लेके 810 एंड जो रीबाई करे थे हम लोग 820 से लेके 810 के इन बिटवीन आप फिर से रीबाई करो, स्टॉक ब्रेकआउट देने वाला है, ये मैं बताया। उसके बाद मैं अपने आखिरी वीडियो में जो 12 जून को मैं वीडियो अपलोड किया था, यहाँ पे मैं क्लियर मेंशन किया था कि दोस्तों विदाउट ट्रेलिंग हमारे पूरे टारगेट अचीव हो गए, पर स्टॉक में एक ब्रेकडाउन लेवल है, स्टॉक ब्रेकडाउन लेवल के ऊपर क्लोजिंग दिया है। जब तक स्टॉक 875 का लेवल ब्रेक नहीं करता या 880 के नीचे नीचे कहीं पर भी रेड कैंडल क्लोज नहीं करता, आपको स्टॉक में एग्जिट नहीं करना है। मेरे फाइनल टारगेट क्या थे? 942 एंड आज का हाई क्या है? 956। इसका मतलब हमारे पूरे टारगेट हो गए अचीव। अभी मैं प्रीवियस वीडियो में क्या बताया, क्लियर मेंशन करता हूँ, जो मैं प्रीवियस वीडियो में बताया, ये बताया कि जब तक स्टॉक लेवल ब्रेक नहीं करेगा या तो स्टॉक यहाँ से ऊपर जाएगा, वरना स्टॉक नीचे टच करके स्टॉक ऊपर जाएगा, पर स्टॉक को तो ऊपर जाना है। जब तक स्टॉक का 875 का ट्रेलिंग का लेवल ब्रेक नहीं करता, आप स्टॉक में से मत निकलिए, ठीक है। दूसरा, स्टॉक में ओवरबॉट बाइंग आने वाली है, ये भी बताया, डिविडेंड ओवरबॉट बाइंग, जिसका प्रूफ भी है, आप देख सकते हैं मेरे पूरे वीडियोस जाके Happiest Minds मेरे यूट्यूब चैनल पे अपलोडेड है। अभी स्टॉक में क्या है, सिंपल है, स्टॉक में loose candle formation, strongest candle यहाँ पे बना फिर से प्लस लेवल पे, जो डिविडेंड ओवरबॉट बाइंग के लिए मैं जो टारगेट दिया था without trailing complete target achieve हो चुके। अभी स्टॉक जो ओवरबॉट यहाँ पे ट्रेड कर रहा है ये और थोड़े समय के लिए ओवरबॉट में रहेगा। क्यों रहेगा पता है? क्योंकि यहाँ पे जो रैली आके ख़त्म हो चुकी है ये अट्रैक्टिव प्राइस है, और इस अट्रैक्टिव प्राइस का प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल अगर हम लोग देखेंगे तो ट्रेडेड वैल्यू के साथ यही है। एंड यहाँ पे मैं सजेस्ट करूँगा कि आप तो टारगेट अचीव हो गए हमारे, तो मैं सजेस्ट करूँगा यहाँ पे नो ट्रेडिंग जोन, क्या है? नो ट्रेडिंग जोन। अभी स्टॉक में हम लोगों को काम करना नहीं है, क्लियर मेंशन कर रहा हूँ, काम करना नहीं है। अगर काम करना होता तो मैं नेक्स्ट टारगेट का वीडियो अपलोड करता या फ्रेश बाइंग का अपलोड करता, होल्ड या एग्जिट का थंबनेल लगा के वीडियो अपलोड नहीं करता, समझ गए। तो सिंपल सजेशन रहेगा आपसे कि स्टॉक में नो ट्रेडिंग जोन लगा लो। मेरे टारगेट अचीव हो चुके हैं, मैं खुद सजेस्ट नहीं करूंगा, आगे प्रिडिक्शन भी नहीं दूंगा कि स्टॉक में क्या होगा जब तक मुझे प्रॉपर करेक्शन ना दिखे। मिनिमम करेक्शन मुझे 200 EMA तक चाहिए, मिनिमम यहाँ तक करेक्शन चाहिए, यहाँ तो नहीं तो मिनिमम यहाँ तक तो करेक्शन चाहिए मुझे, अगर नहीं है तो मैं स्टॉक में काम नहीं करूँगा दोस्तों। यही था मेरा analysis Happiest Minds पे। अगर आपको स्टॉक पे analysis समझ में आया, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.